Hi everyone and welcome to engineering online. Ultrasonic sensors को बहुत सारी एप्लीकेशंस में यूज़ किया जाता है, चाहे वो ऑब्जेक्ट डिटेक्शन हो या लेवल मॉनिटरिंग। ये टेक्नोलॉजी और इसकी एप्लीकेशंस कंटिन्यूसली बढ़ती जा रही हैं, इंडस्ट्रियल वर्ल्ड में भी और एकेडमिक वर्ल्ड में भी। इसकी वजह यह है कि ये साइज़ में बहुत छोटे हैं और सर्किट्स में ईजिली इंटीग्रेट हो सकते हैं, प्लस इनकी सेंसिटिविटी काफ़ी हाई है और इसके अलावा इनकी पावर, एक्यूरेसी और फ्रीक्वेंसी भी बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा ये ईजी टू यूज़ भी हैं और इनकी कॉस्ट भी बहुत कम है। तो यूजुअली इन्हें प्रेजेंस डिटेक्शन में यूज़ किया जाता है, ड्रिंक फिलिंग मशीन में यूज़ किया जाता है, बॉक्स सॉर्टिंग प्रोजेक्ट्स में भी और इसके अलावा एंटी कोलिजन डिटेक्शन में भी इनका काफ़ी यूजेज है। तो इस ट्यूटोरियल में हम hc-sr04 ultrasonic sensor की Arduino Uno के साथ इंटरफेसिंग करेंगे। इस सेंसर का मेन काम ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस कैलकुलेट करना है और इस प्रोजेक्ट में हम इस डिस्टेंस को सीरियल मॉनिटर पर भी डिस्प्ले करेंगे। तो सबसे पहले hc-sr04 का एक क्विक इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। ये सेंसर ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए सोनार को यूज़ करता है। इसकी डिटेक्शन रेंज बहुत ही स्टेबल और एक्यूरेट है। इसकी रेंज ऑफ डिटेक्शन 2 सेंटीमीटर से 400 सेंटीमीटर तक है। इस सेंसर का एक एडवांटेज ये है कि ये सनलाइट या किसी ब्लैक मटेरियल से इसके ऑपरेशन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस मॉड्यूल में एक अल्ट्रासोनिक ट्रांसमीटर है, एक अल्ट्रासोनिक रिसीवर है और उसके अलावा एक कंट्रोल सर्किटरी है। तो एक तरह से ये कंप्लीट और ईजी टू यूज़ पैकेज है। इसका वर्किंग प्रोसेस देखते हैं। इसका ट्रांसमीटर साउंड वेव्स एमिट करता है जो ऑब्जेक्ट से टकरा कर वापस बाउंस ऑफ होती हैं और फिर रिसीवर इन्हें रिसीव करता है। तो अगर आपने ये फाइंड आउट करना है कि ऑब्जेक्ट कितना दूर है तो आप इसे आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। इसके लिए आपको वो टाइम कैलकुलेट करना होगा कि जितनी देर में साउंड वेव्स ट्रांसमीटर से निकल के टकरा के वापस रिसीवर तक आती हैं। तो इस मॉड्यूल में 4 पिन है। फर्स्ट पिन VCC pin है, इस पिन पर आप 5 वोल्ट देते हैं। फिर आपकी ट्रिगर पल्स इनपुट पिन है, इस पिन पर आप जब भी ट्रिगर देंगे तो सेंसर अल्ट्रासोनिक वेव्स एमिट करेगा। फिर आपकी इको पिन है, जब अल्ट्रासोनिक वेव्स रिलीज़ होती हैं, किसी ऑब्जेक्ट से टकराती हैं फिर वापस आती हैं तो रिसीवर इन्हें रिसीव करता है, तब इस पॉइंट के ऊपर ये इको पिन हाई हो जाती है। और नेक्स्ट पिन आपकी ग्राउंड पिन है, इस पिन पर आपने 0 वोल्ट या फिर ग्राउंड प्रोवाइड करना है। ट्रिगर पिन पर आप +5 वोल्ट का सिग्नल देते हैं तकरीबन 10 माइक्रो सेकेंड्स के लिए, ताकि सेंसर ट्रिगर हो जाए। और जैसे ही सेंसर को ट्रिगर सिग्नल मिलता है एक अल्ट्रासोनिक वेव्स एमिट होती हैं और ये वेव्स ऑब्जेक्ट से टकराती हैं, फिर रिसीवर इन्हें कैप्चर करता है। तो जैसे ही सेंसर ये रिफ्लेक्टेड सिग्नल रिसीव करता है, इको पिन ऑटोमेटिकली हाई हो जाती है। और ये इको पिन कितनी देर तक हाई रहती है ये रिफ्लेक्टेड सिग्नल की लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है। तो अब हमने इसी टाइम को रीड करना है जितनी देर तक के लिए आपकी इको पिन हाई रहती है, और फिर इसी से हम डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले सेंसर की Arduino से कनेक्शन कर लेते हैं।
इसके कनेक्शंस बहुत ही आसान हैं। आपने VCC pin को +5 वोल्ट से कनेक्ट करना है, ट्रिगर पिन को Arduino की पिन 9 से कनेक्ट कर दें, इको पिन को पिन 10 से कनेक्ट कर दें और आखिर में ग्राउंड पिन को Arduino के ग्राउंड पिन से कनेक्ट कर दें। और यही कनेक्शंस आपने अपने हार्डवेयर पे भी करने हैं। कनेक्शन जैसे ही आपके सारे कंप्लीट हो जाएं तो आपने नेक्स्ट स्टेप में Arduino पर प्रोग्राम लिखना है। सबसे पहले Arduino की पिन्स को एज अ कांस्टेंट डिफाइन कर दें। ट्रिगर पिन को पिन 9 और इको पिन को पिन 10। नेक्स्ट लाइन में आप वेरिएबल्स डिफाइन करेंगे। एक लॉन्ग वेरिएबल ले लें और इसका नाम ड्यूरेशन रख दें और इसमें वेव का ट्रैवल टाइम रिकॉर्ड होगा। और एक इंटीजर वेरिएबल डिफाइन कर दें जिसे आप डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे। सेटअप में आप ट्रिगर पिन को एज एन आउटपुट डिफाइन करेंगे और इको पिन को एज एन इनपुट डिफाइन करेंगे। फिर आप सीरियल कम्युनिकेशन स्टार्ट कर दें ताकि रिजल्ट्स को सीरियल मॉनिटर पर डिस्प्ले कर सकें। लूप में सबसे पहले आपने ट्रिगर पिन को लो सेट करना है 2 माइक्रोसेकेंड्स के लिए। फिर आप इस पिन को 10 माइक्रोसेकेंड्स के लिए हाई कर दें ताकि ultrasonic sensor आपकी वेव जनरेट कर दे और आप फिर इसे लो कर देंगे। फिर पल्स इन फंक्शन से आप वो ट्रैवल टाइम रीड करेंगे और फिर इसे वेरिएबल ड्यूरेशन में सेव करेंगे। आप देख सकते हैं कि पल्स इन फंक्शन के दो एट्रीब्यूट्स हैं, पहला पिन नेम है और दूसरा पिन स्टेट। स्टेट या तो हाई होती है या लो। अगर आप यहाँ पर हाई लिखेंगे तो फंक्शन वेट करेगा जब तक कि ये पिन हाई नहीं हो जाती। जैसे ही अल्ट्रासोनिक वेव रिसीव होगी ये पिन हाई हो जाएगी और आपकी टाइमिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये टाइम रिकॉर्ड होगा जब तक कि ये पिन दोबारा से लो नहीं हो जाती और इन दी एंड पल्स की लेंथ रिकॉर्ड हो जाएगी। आप इसे माइक्रो सेकेंड में रिकॉर्ड करेंगे। इस ड्यूरेशन को आपने 0.034 से मल्टीप्लाई करना है और फिर 2 से डिवाइड करना है। तो इस तरह आप डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेंगे और आखिर में आपने इस डिस्टेंस को सीरियल मॉनिटर पर डिस्प्ले करना है। तो कोडिंग आपकी कंप्लीट हो गई है। इसे कंपाइल करें, कोई सिंटैक्स एरर है तो उसे रिमूव कर दें, कोड को बोर्ड पर अपलोड कर दें और अब आप रिजल्ट में देख सकते हैं कि आपका सेंसर ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस कैलकुलेट करके उसे सीरियल मॉनिटर पर आसानी से डिस्प्ले कर रहा है।
अब आप इसे खुद भी ट्राई करें और अपना फीडबैक लाजमी दीजिएगा। मुझे उम्मीद है कि आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और प्लस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। प्लस आप इसी कोड में थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करके डिस्टेंस को LCD पर भी डिस्प्ले कर सकते हैं। Thank you so much for watching. I will see you next time with the interfacing of GSM SIM 800 module with Arduino Uno.